नमस्कार स्वागत या आपको इंडियानी उस हर्याना आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ निकितारोडा बुलिठन की शुरवाद बड़ी खबर के साथ करते हैं बड़ी खबर आपके टीवी स्क्रीन पर केंद्र सरकार ने कानून होल्ड करने का विरोध किया है तो वह ये एज़ी के द्वारा कहा गया है हम कानून लागू होने पर रोक की बात कर रहे हैं बड़ी खबर आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको बता रहे हैं देखिए सुप्रीम कोट ने फटकार लगाई है केंद्र सरकार को और साथ ही कहा जा रहा है केंद्र सरकार ने कानून हो कार लगाई गई है सुप्रिम कोट के द्वारा क्रिशी कानून मौलिक अधिकारों का उलंगा नहीं सरकार ने कहा कि राजपत पर टेक्टर मार्च करेंगे किसान गरतंत्र दिवस की परेड में बाधा डालना मकसद ये कहा गया सरकार के द्वारा किसानों के वकील बोले हैं र बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं किसान आंदौलन पर सुप्रिम कोट में सुनवाई जारी है और सुप्रिम कोट ने पटकार लगाई है केंद्र सरकार को सुप्रिम कोट ने केंद्र सरकार को फटकार लगाई हम केंद्र सरकार से बहुत निराश्य ये कहा गया सुप्र रहे हैं बड़ी जानकरी आपकी टीविस्प्रींग पर सिती खराब हो रही है ये कहना सुप्रेम कोर्ट का कि हर दिन सितियां खराब हो रही है और हर दिन नए मामले जो विरोध के सामने निकल कर आ रहे हैं जिससे लगतार जो मांगे है 순सा नुकी ये कहना भी है सब़ाया त सुविधाई नहीं है बड़ी खबर आपके टेवी स्क्रीन पर हम आपको बता रहे हैं कानून पर स्टेन नहीं लगा सकते यह जी का कहना है कमेटी की रिपोर्टता कानून होल्ड करने की सोच रहे हैं स्तिथी खराब हो रही है लगतार सुप्रीम कोट ने ये भी कहा बड़ी जानकारी आपके टेवी स्क्रीन पर बड़ी खबर जिससे हम आपको रूबरू करा रहे हैं देखें बड़ी जानकारी दूसरे राजों के किसानों को समस्या नहीं है ये जी के द्वारा कहा गया है सोचल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा एक तरफ कोरोना की मार तो द धरना स्थल पर भीड उमरती जा रही है उससे भी सुप्रिम कोर्ट ने चुन्ता जताई है कोर्ट सिर्फ प्रदशन की जगा निरधारित कर सकता है